Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, ये आप देख रहे हैं, ये है स्पाइरल पोटैटो। स्पाइरल पोटैटो कैसे बनते हैं और खाने में कैसे लगते हैं, आज आप इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर एक वीडियो आप तक पहुंच सके और आप उसका फ़ायदा उठा सकें। फ्रेंड्स, ये मैंने लिए हैं थ्री potato और potato को मैंने अच्छे से धो लिया है, बिल्कुल अच्छे से धोया है, बिल्कुल ज़रा सी भी मिट्टी नहीं रहनी चाहिए potato पर। तो थ्री potato हैं और इनको धो लिया है अच्छे से। दो ये कील ली है मैंने। इसे क्या करेंगे, हम potato को अच्छे से रोस्ट करेंगे। तो आप वीडियो को देखते रहें। इस तरीके से कील उठाएंगे और इसमें फंसा देनी है अच्छे से। आप कोई भी कील ले सकते हैं, आपके घर पर ऐसी इस टाइप की पड़ी हुई है जिससे स्वेटर बनाते हैं वो पड़ी हो, सिलाई पड़ी हो, आप वो ले सकते हैं। वैसे तो इसकी मशीन आती है और इसकी नाइफ़ आती है तभी बनाई जाती है, लेकिन आज मैं बिना किसी मशीन और बिना किसी स्पाइरल नाइफ़ की हेल्प के बिना ये बनाऊंगी। तो चाकू लेंगे और चाकू से इसको इस तरीके से छल्ले वाली कटिंग में कट करेंगे। आप देख रहे हैं कि मेरा नाइफ़ किस तरीके से चल रहा है। मतलब पीस अलग-अलग नहीं करने हैं, एक दूसरे में जॉइंट रहने चाहिए पीस। तो इसी तरीके से कट करेंगे पूरे potato को। अभी आप देखेंगे जब पूरा ये कट हो जाएगा तो मैं आपको दिखाऊंगी इसे खोल करके। फ्रेंड्स, वैसे तो ये मशीनों से बनाए जाते हैं और खाने में काफ़ी टेस्टी होते हैं, क्रिस्पी होते हैं काफ़ी और मसालेदार भी होते हैं। खासकर बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। और ये मैं बना रही हूँ विदाउट ऑयल, तो ये बड़े लोगों को भी बहुत ही पसंद आने वाले हैं। तो आप देख रहे हैं कि धीरे-धीरे आधा आलू कट गया है और आधा बाकी रह गया है। तो इसी तरीके से कट करते रहेंगे। जब ये बीच में नाइफ़ फंस जाए तो नाइफ़ को निकाल करके दोबारा से कट करें। अगर नाइफ़ फंस रहा है तो ज़बरदस्ती ना करें, वरना आपके स्पाइरल पोटैटो की शेप अच्छी नहीं आएगी, अलग-अलग पीस कट जाएंगे। ये देखिए, मैंने नाइफ़ को निकाल लिया है क्योंकि वो टाइट चल पा रहा था, तो इसलिए उसको निकाल के दोबारा से कट करेंगे और बहुत ही अच्छी शेप आने वाली है इसकी। फ्रेंड्स, मशीनों से जैसे बनते हैं इस टाइप की तो नहीं आ पाई, क्योंकि मशीनों से जो बनती है बहुत ही अच्छी शेप होती है, लेकिन ये भी काफ़ी अच्छी आने वाली है। आप देखेंगे, लास्ट तक देखते रहें आप। पूरा potato कट हो चुका है और खोल के भी दिखा दूंगी मैं आपको इसे।
मार्केट में काफ़ी महंगे मिलते हैं फ्रेंड्स ये, अगर आप मार्केट से ख़रीदेंगे तो सत्तर से अस्सी रुपये की ये प्लेट आती है। कट करेंगे और इस तरीके से इनको खोल देंगे ताकि हमें मसाला लगाने में आसानी हो। ये आप देख रहे हैं ना फ्रेंड्स किस तरीके की इसकी शेप आ रही है, अच्छे से खोलेंगे इसको। ये देखिए मैंने पूरा अच्छे से खोल दिया है और इसको सेट कर दिया है और इसकी शेप कितनी अच्छी लग रही है आप देख सकते हैं। अब इसको पानी में रख देंगे, पानी लेंगे किसी बाउल में और पानी में रख देंगे। बाकी के potato जो बचे हुए हैं हमारे उनको भी इसी तरीके से हमें फंसा करके कट करना है। अगर आप बिना फंसाए कट करेंगे तो उतनी अच्छी कटिंग नहीं आ पाएगी और पीस पीस अलग हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स अच्छे से पानी भर लेना है ऊपर तक। और ये मैंने potato कट कर लिए हैं और आप देख सकते हैं किस टाइप से मैंने इसको कट किया है। बोल लेंगे एक और बोल में डालेंगे बेसन दो चम्मच, दो चम्मच डालेंगे corn flour. आप चाहें तो अरारोट भी ले सकते हैं, काफ़ी अच्छे क्रिस्पी बनते हैं इससे। दो चम्मच menda, menda ले ली मैंने दो चम्मच। कलर आप देख सकते हैं menda का अलग है और कॉर्नफ्लोर का अलग है। इन तीनों चीज़ों को ले लेंगे और इसके बाद कुछ इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। अगर आपको पसंद है तो आप अच्छे से चटपटा बनाएं। Coriander powder, turmeric powder, turmeric powder से काफ़ी अच्छा कलर आता है। Red chilli powder, chaat masala, chunky chaat masala use किया है मैंने, आप कोई भी कर सकते हैं। थोड़ा सा डालेंगे potato masala, ये मैंने potato masala डाला है, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है फ्रेंड्स। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है एक साथ, क्योंकि हमें थिक बैटर बना करके तैयार करना है इसका, ताकि potato पे चिपक सके। क्योंकि मैं इसको विदाउट ऑयल बना रही हूँ। अगर हम ऑयल में इसको फ्राई करके बनाते हैं तो उसमें पतले घोल की ज़रूरत होती है। अगर इसको विदाउट ऑयल बना रहे हैं तो थिक बैटर की ज़रूरत होगी हमें, ताकि उस पर चिपक सके और क्रिस्पीनेस बढ़ सके potato की।
हाथ की हेल्प लेंगे और हाथ की हेल्प से कोट करेंगे इस पर बेसन को अच्छे से, जो हमने बेसन और कॉर्नफ्लोर menda का जो बैटर बना के तैयार किया है, इसको कोट कर देंगे। हाथों को अच्छे से क्लीन कर लेना है, उसके बाद आप कोट करें। फ्रेंड्स, यहाँ हाथों की हेल्प लेनी ही पड़ेगी क्योंकि बैटर थिक है और अगर पतला बैटर होता तो चलता बिना हाथों के भी। तो मैंने कोट कर दिया है अच्छे से। और फ्रेंड्स, ये मैं बनाने जा रही हूँ ओटीजी में। तो ओटीजी को मैंने पहले ही पाँच मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए छोड़ दिया है। जब हमारा ओटीजी प्री हीट हो जाएगा तो ये मैं उसमें रख दूँगी ओटीजी में। ये देखिए, ओटीजी प्री हीट हो गया है हमारा। 250 सेंटीग्रेड पे मैंने इसको किया हुआ है और नीचे वाली रॉड पे सेट कर दिया है। टाइम हम करेंगे 20 मिनट का, तो 20 मिनट का मैंने टाइम सेट कर दिया है इसमें। फ्रेंड्स, नीचे वाली रॉड ऑन करनी है हमें इसकी। थोड़ा बहुत बैटर नीचे टपकेगा, बहुत ज़्यादा नहीं टपकेगा क्योंकि ये गर्म है ओटीजी, तो वहीं की वहीं सेट हो जाएगा। 20 मिनट में ही हमारे potato बन कर के तैयार हो जाएंगे। तो 20 मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। काफ़ी कलर बदल गया है। तो पहले स्विच ऑफ करेंगे। ऑफ कर दिया मैंने स्विच को। देखेंगे potato हमारे तैयार हुए हैं या नहीं हुए हैं। हमारे potato तैयार हो गए हैं, काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। मैंने इनको ओटीजी से बाहर निकाल लिया है फ्रेंड्स। गरम गरम है, एकदम क्रिस्पी है, गरम है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इससे। ये हमारे spiral potato बनकर के तैयार हैं। बहुत ही जल्दी और बहुत ही क्रिस्पी spiral potato बनकर के तैयार हो जाते हैं फ्रेंड्स। घर पर भी आप बहुत ही अच्छे spiral potato बना सकते हैं। ये देखिए, मैं इसको इस तरीके से कर रही हूँ तो बहुत ही क्रिस्पी है, ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। सो फ्रेंड्स, हमारे spiral potato बनकर के तैयार हैं। अगर आप भी spiral potato बना रहे हैं तो इसी तरीके से आप स्टेप फॉलो करें। आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें बिल्कुल भी ऑयल का यूज़ नहीं किया है और बहुत ही अच्छे spiral potato बनकर के तैयार हुए हैं। आप चाहें तो इस पर मेयोनीज़ और किसी भी तरीके की चटनी लगा सकते हैं, टमाटो केचप भी लगा सकते हैं। मैंने घर की बनी हुई चटनी लगाई है, ग्रीन चटनी और रेड चटनी दोनों लगा दी है मैंने इस पर। एक बार फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। Thank you.